Hi guys, welcome to MotorOctane from Goa. मेरा नाम है मफाज और आज जो मैं गाड़ी आपके लिए लेके आया हूँ ये बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि ये गाड़ी इंडिया में एक नया सेगमेंट स्टार्ट कर रही है। मैं बात कर रहा हूँ Citroën Basalt की। अब ये गाड़ी क्या है, कौन सा सेगमेंट स्टार्ट कर रही है, मैं आपको सब बताऊंगा। पहले आप आराम से इस गाड़ी का फ्रंट देख लो। अगर मैं इसके ग्रिल की बात करूँ, यहाँ पे आपको दो लाइन्स मिलेंगी, उसमें आपको क्रोम ट्रीटमेंट मिलेगा और इसके जो डी आर एल्स हैं वो एल ई डी है और इसकी जो हेडलाइट है वो भी एल ई डी प्रोजेक्टर है। नीचे आपको फॉग लैम्प्स मिल जाएंगे, ये हैलोजन है, इनका कलर येलो है, हेडलाइट्स का कलर वाइट है। यहाँ पे आपको रेड ट्रीटमेंट मिलेगा जो बम्पर में उस साइड में भी है। और साइड में जहाँ हम चलेंगे तो यहाँ पे आप आराम से इस गाड़ी को देखिए, यहाँ पे आपको समझ आएगा कि मैं कौन सी सेगमेंट की बात कर रहा हूँ। This is an S U V coupe. ये इंडिया की मोस्ट अफोर्डेबल SUV coupe होने वाली है और इसके जो अलॉय व्हील्स हैं वो आपको 16 इंच के मिलते हैं। इसके अंदर आपको आपका डिस्क ब्रेक मिलेगा, बट वो सिर्फ आगे के दो व्हील्स पे ही है। ग्राउंड क्लियरेंस 180 मिलीमीटर्स की है और इस गाड़ी का जो व्हील बेस है वो सेगमेंट लीडिंग है। यहाँ पे आपको ब्लैक क्लैडिंग मिल जाएगी, उसमें आपको क्रोम की स्ट्रिप मिलेगी और इसके जो साइड मिरर्स हैं वो भी ब्लैक हैं। इसमें आपका टर्न इंडिकेटर है। जो आपके डोर हैंडल्स हैं वो फ्लैप स्टाइल है और यहाँ पे आपको जो फ्यूल टैंक मिलेगा वो 45 लीटर्स का है। यहाँ पे भी आपको वही रेड ट्रीटमेंट मिलेगा जो आपको फ्रंट बम्पर पे मिला था। आपके पास शार्क फिन एंटीना है। अब पीछे चले, यहाँ आपको दिखेगा इस गाड़ी का रेयर प्रोफाइल। आराम से आप एक बार इस गाड़ी का लुक दे दीजिए। तीन बैजिंग दिखेंगी, बीच में आपका Citroën है, राइट साइड में Basalt है, यहाँ प्योरटेक है विच इज़ द टेक्नोलॉजी जो Citroën की है। आपकी जो टेल लाइट्स हैं वो थ्री डी हैं, आप देख सकते हैं मेरा हाथ इसके बीच में जा रहा है। This is the three D style जो Basalt लाई है। नीचे अगर आप आएंगे यहाँ पे आपको दिखेगा आपका rear view camera. 360 degree camera नहीं है, सिर्फ रेयर व्यू कैमरा है और आपको मिल जाएंगे आपके पार्किंग सेंसर्स। अब हम इस गाड़ी के बूट स्पेस के बारे में बात करेंगे तो यहाँ आपको मिल जाता है 470 लीटर्स ऑफ बूट स्पेस और उसी के नीचे अगर आप इसको पुल करेंगे तो आपको मिल जाएगा आपका स्पेस सेवर 15 इंच का टायर। राइट साइड में आपको एक लाइट भी मिल जाती है। अब हम आ गए हैं इस गाड़ी की रेयर सीट्स में। मेरी हाइट है 6 फीट, ये मेरे हिसाब से सेट है, मेरे पास इतना नी रूम है और हेडरूम आप देख सकते हैं इस Coupe SUV का। अब सब लोग कंप्लेन करते हैं अंडर थाई सपोर्ट के बारे में, तो Citroën ने आपको इसमें दिया है एक्सटेंडेबल अंडर थाई सपोर्ट। आप ऐसे करेंगे ये ऊपर हो जाएगा और हैंड ब्रेक की तरह ऊपर करेंगे तो वापस नीचे चले जाएगा। यहाँ पे आपको मिलता है आपका armrest with twin cup holders और यहाँ पे कुछ फ़ोन वोन रखने की जगह है। यहाँ पे आपके पास एसी वेंट्स हैं और उसी के नीचे आपको मिलते हैं आपके दो यूएसबी टाइप ए। साइड में आपको मैगजीन होल्डर मिल जाता है। और एक और चीज़ है, Citroën बोलती है इसके जो हेडरेस्ट हैं वो नॉर्मल हेडरेस्ट से डिफरेंट है और ज़्यादा कंफर्टेबल है और 3 पॉइंट सीट बेल्ट भी आपको तीनों ऑक्यूपेंट्स के लिए मिल जाती है। Basalt का जो डैशबोर्ड है इसमें आपको डुअल टोन फिनिश मिलती है, ऊपर ब्लैक है नीचे बेज है और इसका जो स्टीयरिंग व्हील है वो 3 स्पोक है, जिसमें लेफ्ट साइड आपको मिलता है ड्राइवर डिस्प्ले का कंट्रोल और राइट साइड में आपको मिलता है कॉलिंग और वॉल्यूम कंट्रोल्स। यहाँ पे आप बटन्स के थ्रू इसके ग्राफिक्स को चेंज कर सकते हैं और आप मल्टीपल इन्फॉर्मेशन का भी एक्सेस ले सकते हैं। ये स्क्रीन जो है वो 7 इंच की है। उसी के लेफ्ट साइड में आपको 10.25 इंच की इंफोटेनमेंट डिस्प्ले मिल जाएगा with Apple CarPlay and Android Auto, और ये दोनों वायरलेस है। नीचे आपके एसी वेंट्स हैं, बीच के जो एसी वेंट्स हैं वो हॉरिजॉन्टल हैं और लेफ्ट और राइट वाले वर्टिकल हैं। नीचे आपके एसी के कंट्रोल्स हैं जिसके लिए आपके पास फिजिकल बटन्स हैं, और उसी के नीचे आपका USB type A, 12 volt charging socket, थोड़ा सा स्टोरेज स्पेस और एक फास्ट चार्जर भी है जो कि वायरलेस है। आपको यहाँ पे मिल जाएंगे दो कप होल्डर्स। यहाँ पे आपका जो गियर बॉक्स है वो एक 6 स्पीड टॉर्क कन्वर्टर है। यहाँ पे थोड़ा सा और स्पेस है और आपका जो हैंड ब्रेक है वो मैनुअल है। अब ये हमने पूरी गाड़ी आपको दिखा दी, पर बात करनी है इंजन के बारे में। इस गाड़ी में आपको मिलते हैं दो engine options, 1.2 litre naturally aspirated और टर्बो पेट्रोल, और दो गियर बॉक्स ऑप्शंस आते हैं, 6 speed manual, 6 speed torque converter. अब Citroën ने हमें इस गाड़ी की प्राइसिंग तो नहीं बताई है, पर हमारा एजुकेटेड गेस ये कहता है कि they will try to price it under 10 lakh non turbo variant के लिए, और इस गाड़ी की प्राइस रेंज रहेगी 9 से 16 लाख के बीच में। अब इस वीडियो के बाद भी अगर आपके डाउट्स क्लियर नहीं हुए हैं और आपको किसी एक्सपर्ट से बात करनी है over a phone call, all you need to do is head to motoroctane dot com slash car hyphen consultancy पे और आपको वहाँ एक बेसिक सा फॉर्म फिल करना है और अपनी कॉल टाइमिंग बुक करनी है। That's it. तब तक के लिए stay safe, drive safe, bye bye.